तो मैं आपका दोस्त अभय कुमार एक बार फिर हाजिर हूँ अपने एक नए वीडियो के साथ। कल जो मैंने अपना वीडियो बनाया था उसमें बहुत लोगों का कमेंट आया, पर्सनली फ़ोन आया कि सर आप जो ये वीडियो बना रहे हैं HSC related, safety related video बना रहे हैं, लेकिन सबसे प्राइमरी जो लोगों का क्वेश्चन था कि सर हम ये कोर्स करने के बाद कहाँ हमें जॉब मिलेगा और सबसे बेटर कोर्स कहाँ से कर पाएँ, ठीक है। तो सेफ्टी ऑफिसर का जॉब, जॉब्स कहाँ मिलेगा? Jobs HSC, HSE, HSC personal. मैं पर्सनल शब्द का यूज इसलिए कर रहा हूं क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट कंपनियां, अलग-अलग कंपनी कहीं ऑफिसर का जॉब देती है, कहीं मतलब अलग-अलग जो भी कंपनी है अलग-अलग जॉब देती है कि कहीं ऑफिसर का रहता है, कहीं आपको इंजीनियर का जॉब मिलता है, कहीं सुपरवाइजर का जॉब मिलता है, कहीं आपको इंजीनियर का जॉब मिलता है। तो डिपेंड करता है ऑर्गेनाइजेशन पे। तो जैसा कि फैक्ट्री एक्ट जो है, फैक्ट्री एक्ट में एक प्रावधान किया गया है कि जहां भी 50 आदमी, 50 पर्सन, जहां भी 50 पर्सन अगर हैं, 50 पर्सन अगर हैं तो वहां पे एक सेफ्टी प्रोफेशनल को रखना जरूरी है। जहां भी 50 पर्सन है वहां पे सेफ्टी पर्सनल को रखना जरूरी है। तो अभी बिफोर 2010, दस, 2010 से पहले इंडिया में उतना ट्रेंड नहीं था सेफ्टी पर्सनल को रखने का, लेकिन अभी जो आजकल का ट्रेंड चल रहा है वहाँ पे बिना किसी सेफ्टी पर्सनल का आप कोई भी जॉब नहीं कर सकते हैं। तो आप जो बिडिंग करते हो, कंपनियां जब बिडिंग करती हैं उसी में आपके टेंडर डॉक्यूमेंट में ये लिखा रहता है कि आपको कितना सेफ्टी पर्सनल वहाँ पे चाहिए, कितना सेफ्टी पर्सनल आपको रखना है। तो आपको हर एक factory, every factory, every factory, every factory में अभी आपको सेफ्टी पर्सनल का ओपनिंग होता है। अभी हर एक जगह पे आपको जितने भी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री हो, ठीक है, कोई प्रोडक्शन का फैक्ट्री हो वहां, या every construction site, every construction site, मैं यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज करता हूँ लिखने का क्योंकि आपको आगे में भी ये काम आएगा शॉर्ट फॉर्म लिखना। एवरी कंस्ट्रक्शन साइट, जितने भी कंस्ट्रक्शन साइट है वहां पे भी आपको सेफ्टी पर्सनल का जॉब मिलता है, ठीक है। आपको हर एक जगह जितने भी सेफ्टी प्रोफेशनल हैं वो हर एक जगह पे आपको ये चीज जॉब मिलेगा। अभी कोई बोलता है सर मुझे फायर का जॉब मिला, फायर का, फायर ऑफिसर, फायर ऑफिसर का, फायर ऑफिसर का जॉब मिला तो आप एज ए सेफ्टी प्रोफेशनल भी आप फायर का काम करते हो, एज ए सेफ्टी प्रोफेशनल भी आप फायर, फायर का भी काम करते हो। उसमें क्या होता है कि जस्ट आपको एक fire fighting, fire fighting with fire extinguisher, fire extinguisher जो पोर्टेबल फायर एक्सटिंग्विशर होता है उसके थ्रू आपको फायर फाइटिंग करना, लोगों को ट्रेनिंग देना पड़ता है, आपको बताना पड़ता है how to use fire extinguisher. तो उस समय भी आपको अगर छोटा मोटा फायर है तो आपको फायर एक्सटिंग्विशर से उसको फायर फाइटिंग करना पड़ता है, तो वो भी एक आपका जॉब होता है। अब क्वेश्चन आता है कि सर कहाँ से जॉब करें, कहाँ, कहाँ से कोर्स करें। तो सबसे पहले बात, मैं किसी का क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, जितने भी स्टूडेंट हैं अगर कोर्स करना चाहते हैं तो वो सबसे पहले ये वेरीफाई करें कि जहां वो कोर्स करने जा रहे हैं, जहां से भी वो स्टडी करने जा रहे हैं, वहां पे जो ट्यूटर है, जो पढ़ाता है, वो आपको वो बेसिक नॉलेज है, जो अंडरस्टैंडिंग है, वो होना चाहिए। होता क्या है, आप जब पढ़ने जाओगे तो वो क्या करते हैं, बुक्स, बुक्स आपको रीडिंग करके बता देंगे, रीडिंग कर देंगे कि ये बुक्स है, ऐसे पढ़ो, ऐसे पढ़ो, ऐसे पढ़ो, लेकिन वो बुक्स में जो भी पॉइंट्स हैं, एवरी पॉइंट आपको अंडरस्टैंडिंग जरूरी है। अगर जब तक आपको वो उसका मीनिंग नहीं समझाता है कि वो होता क्या है, आप अंडरस्टैंडिंग, तो आप रटने से कोई फायदा नहीं है। कोई डिफिनेशन अगर आप रट रहे हो तो कोई फायदा नहीं है, क्योंकि जब तक आप अंडरस्टैंडिंग नहीं होता है आपको फ्रूट, फ्रूटफुल नहीं है। अगर कोई आप इंटरव्यू में जा रहे हो तो आपको वो रटने की चीज़ नहीं है, आप डिफिनेशन अपने आप से भी बना के बता सकते हो, ठीक है। मान लीजिए कि कोई पूछे व्हाट इज हैजार्ड, तो आप बोल सकते हो समथिंग पोटेंशियल टू हार्म, जो आपको नुकसान पहुंचाने के जिसमें क्षमता हो वो हैजार्ड है। तो आपको डिफिनेशन रटने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले आप आइडेंटिफाई करें कि वो टेक्निकल बोर्ड से अप्रूव हो, एआईसीटीसी से अप्रूव हो, जहां भी आप कोर्स करने जा रहे हो, जिस भी इंस्टीट्यूट में कोर्स करने जा रहे हो, तो आपको वो टेक्निकल बोर्ड, टेक्निकल बोर्ड से अप्रूव हो या एआईसीटीसी से अप्रूव हो, ठीक है, एआईसीटीसी से अप्रूव हो, तो उससे आपको कोर्स करने के, क्योंकि फैक्ट्री एक्ट में क्लियर लिखा है एज ए सेफ्टी प्रोफेशनल बनने के लिए आपको टेक्निकल बोर्ड एआईसीटीसी से अप्रूव जो मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट्स हैं उन्हीं से आपको जो अगर कोर्स करते हो तो आपको लिए वो एलिजिबल हो सेफ्टी प्रोफेशनल काम के लिए आप काम करने के लिए। अगर कहीं से भी आप कोई कोर्स करके या सर्टिफिकेट खरीद के लेके आते हो तो वो आपके लिए फ्रूटफुल नहीं है। तो दो चीज़, एक तो आपका उसका सर्टिफिकेशन कहाँ से है, उस उस जो एजुकेशन सेंटर है जो एजुकेशन सेंटर है वो उसका सर्टिफिकेशन कहाँ से है, वो सर्टिफिकेशन आपको चेक करना है। अगर आप सर्टिफिकेशन नहीं चेक कर रहे हो तो आपको कोर्स करने का कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि आपको जॉब में डिफिकल्टीज होंगी। दूसरा, जो आपको वहाँ पढ़ा रहा है, जो फैकल्टी है, जो टीचर है, वो कैसा दे रहा है, आप एक डेमो क्लास लेके देखें कि वो आपको अंडरस्टैंडिंग करा रहा है कि नहीं, आपको जो मीनिंग है वो समझा रहा है कि नहीं समझा रहा है। अगर वो समझा रहा है तो सही है आपके लिए इंटरव्यू, क्योंकि आने वाले टाइम में विदाउट एचएससी पर्सनल का कोई भी जॉब नहीं चलेगा, क्योंकि एज ए टेंडर और गवर्नमेंट का जो रूल्स है उसके अकॉर्डिंग हर एक जगह, हर एक लोकेशन, एवरी कॉन्ट्रैक्टर, एवरी हर एक डिपार्टमेंट, हर एक कंपनी को, हर कंस्ट्रक्शन साइट पे, हर फैक्ट्री को सेफ्टी प्रोफेशनल रखना जरूरी है। तो इसलिए आपको जॉब की ये श्योरिटी है, लेकिन आपके पास नॉलेज होना चाहिए। आपके पास जो सर्टिफिकेट हो वो टेक्निकल बोर्ड से अप्रूव हो, तभी आपको जॉब मिलेगा। Thank you very much. अगर मेरे द्वारा जानकारी दी गई आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। Thank you very much.